Hello guys, welcome back to my channel Anuriddhi M P food blog में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आप सब कैसे हैं? I hope आप सभी अच्छे ही होंगे। आज मैं अपनी Food ब्लॉगिंग में लेके आई हूँ Aloo chole की recipe कि ढाबे स्टाइल में कैसे बनाया जाता है। तो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ, तो मैं वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा बिना स्किप किए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो बिना देरी के। Chole को मैंने रात भर भिगो कर रखा था। तो ये देखिए मैंने दो आलू काट के मैंने रख दिया है। अब इसे बॉईल करने के लिए मैं रखने जा रही हूँ। तो बॉईल के लिए मैंने ये देखिए आलू और Chole को उसमें डाल दिया है कुकर में। अब इसको देखिए हम पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, Chole से थोड़े से ऊपर मैंने डाल दिया। मैं यहाँ तेज़पत्ता डाल रही हूँ। मैं यहाँ डालने वाली दालचीनी, बड़ी इलायची और लौंग, काली मिर्च इसमें इसमें ऐड कर दिया मैंने। बॉयल में डाल लूँगी और इसमें बॉयल में मैं डालने हूँ अदरक और लहसुन को इस तरह से लॉन्ग लॉन्ग कटिंग करके इसे भी मैं इसमें ऐड कर लूँगी। अब मैं इसमें डालने वाली थोड़ा सा नमक, ज़्यादा नहीं, एक चम्मच मैंने नमक डाल दिया। तो ये देखिए बॉयल करके मैं तैयार हो चुका था। तो बॉयल मैंने कर लिया है, चने अच्छी तरह से पक चुके हैं, I mean छोला अच्छी तरह से पक चुका है। तो अब मुझे करना क्या है, खड़े मसाले को सारे निकाल देने हैं कुछ इस तरह से। तो देखिए सारे खड़े मसाले मैं हटा दूँगी क्योंकि इसके सारे जितनी भी खुशबू थी वो सारा का सारा इसी में ही है, Chole के अंदर, उसके पानी में। तो पानी को मुझे बिल्कुल भी नहीं फेंकना है, बिना पानी को फेंके बनाना है। तो ये देखिए पानी बिल्कुल नहीं हटाना है आपको। तो मैंने यहाँ तेल गरम करने के लिए रख दिया है। तब तक मैं आधे Chole को मैश कर लूँगी और आधे Chole को मैं ऐसे रख दूँगी, ताकि इसके जो मैश करूँगी ना Chole को, तो उसकी जो रसे है वो थोड़ा सा गाढ़ा बनेगा, ग्रेवी आपका थोड़ा सा गाढ़ा बनेगा, पतला नहीं। तो ये देखिए कितनी बढ़िया तरीके से मैंने इसको मैश कर लिया। आधा मैंने मैश किया और आधा उसे रख दिया। तो मैंने तेल गरम करने के लिए रखा था, तेल मेरा गर्म हो चुका लगभग। तो उसमें मैंने एक चम्मच जीरा और ये कटिंग किया हुआ मैंने दो प्याज, तो उसे भी इसमें डाल दिया। मैं कुछ भी इसमें मसाले को नहीं वो ग्राइंड करूँगी, बिना उसके ग्राइंड के मैं आपको बताने वाली हूँ। तो प्याज को अच्छी तरह से भून लिया था मैंने। फिर टमाटर, दो टमाटर को मैंने बारीक काट के इसमें मैंने डाल दिया है। तो इसे भी दो से तीन मिनट अच्छी तरह से आप भून लीजिएगा पहले। तो अच्छी तरह से भून जाए तो अदरक लहसुन का आप पेस्ट बना लीजिएगा, तो उसे इसमें ऐड कर लीजिएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट बहुत अच्छी खुशबू देती है। और देखिए यहाँ मैंने धनिया, गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर इसमें मैंने ऐड कर लिया है। तो इसे भी अच्छे तरह से आप पकने दीजिएगा। मसाले जितने अच्छी तरह से पके होते हैं अच्छे इसमें खुशबू आती है फ्रेंड। तो ध्यान दीजिएगा, मसाला अच्छी तरह से पका लीजिएगा। और यहाँ मैंने लिया Chole मसाले। आप Chole मसाले आपको जो पसंद है वो आप मार्केट से लेके आप यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने इसे इसमें डाल दिया। इसे भी मैं अच्छी तरह से ही पकने दूँगी। हल्दी मैंने इसमें आधा चम्मच, नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा नमक डाला, ज़्यादा नहीं क्योंकि मैंने पहले बॉयल में भी डाला था। तो देखिए मेरा मसाला कितने अच्छी तरह से पक रहा है। अब मैं यहाँ डालूँ कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच, तो उसे भी डालने के बाद अच्छी तरह से मैंने इसे मिक्स कर लिया। तो लगभग मेरा मसाला बनके तैयार हो चुका है। तो उसमें मैंने पानी डाला है, तो पानी मैं यहाँ डालूँगी दो से तीन कप पानी मैं डालूँगी। आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा आपको छोले में कितने पानी चाहिए। तो ये देखिए छोले में पानी आप अपने अकॉर्डिंग रखिएगा। तो इसे उबाल आने देते हैं और मैंने क्या किया उसी को ही कुकर में डाल दिया है। तो इसे दो से तीन मिनट इसी में पकने देंगे तो बहुत बढ़िया टेस्ट इसमें आता है। आप मेरे बताए हुए recipe के अनुसार अगर आप घर में एक बार ज़रूर बनाइएगा, ट्राई करिएगा। I hope आपको पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आए तो like share subscribe ज़रूर करिएगा mere channel को। तो मैंने उसमें एंड में धनिया डाल दिया है। तो ये देखिए मेरे बनके तैयार है छोले।
फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.